बचे हुए चावल से आ, कुछ रेसिपी अगर आपको बनाना है तो इस तरीके से jeera rice ज़रूर घर पे बनाइएगा friends. सभी चाट पोछ कर इसे खा लेंगे और चावल आपके लिए तो ज़रा भी नहीं बचेंगे। Hello friends, welcome back to Myshaz kitchen. आज हम बचे हुए चावल से jeera rice बनाएँगे एकदम hotel, restaurant या ढाबा स्टाइल वाला। इसे बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट के साथ ये बनता है और दो से तीन मिनट में आप इसे बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो चलिए friends, आज की मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं। jeera rice बनाने के लिए यहाँ पर मैंने बचे हुए चावल लिए हैं friends. ये एक दिन पहले के चावल है जिसे मैंने फ्रिज में रखा था, तो थोड़ा सा ये सख्त हो चुके हैं। इसी से आज हम jeera rice बनाएंगे। तो यहाँ पर एक कढ़ाई में मैंने वन table spoon इतना oil ऐड कर दिया है। oil गर्म होते ही एक चम्मच भरकर इतना जीरा हम इसमें डाल देंगे। जीरा इसमें ज़्यादा मात्रा में जाएगा क्योंकि ये jeera rice है और जीरा जैसे ही चटकने लगता है हम इसमें ऐड करेंगे एक बड़े साइज़ की बारीक कटी हुई प्याज। इसी के साथ दो हरी मिर्ची इस तरह से काट करके मैं इसमें डाल देती हूँ। आपको पसंद है तो ही डालिएगा, वरना स्किप कर सकते हैं। वैसे भी jeera rice में हरी मिर्ची कोई कोई यूज़ करता है, कोई यूज़ नहीं करता। और देखिए आधे चम्मच से थोड़ा कम नमक मैंने इसमें डाल दिया है और इसे मीडियम फ्लेम पर हम एक मिनट तक भून लेंगे। friends, नमक आप हिसाब से ही डालिएगा क्योंकि चावल बनाते वक्त भी हम नमक यूज़ करते हैं। और प्याज को एक मिनट भूनने के बाद इसमें हमें चावल को ऐड कर देना है। बहुत ही इंस्टेंट jeera rice बनकर तैयार होता है friends. आप फ्रेश चावल का यूज़ करके भी इस तरह से jeera rice बना सकते हैं। बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल करके गैस का फ्लेम मीडियम रख के हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है। यहाँ पर मैंने ये जो चावल यूज़ किए हैं ये फ्रीज़ किए हुए यूज़ किए हैं। अगर आप फ्रेश चावल यूज़ कर रहे हैं ना तो इसे अच्छे से मिक्स करके आप डायरेक्टली सर्व कर सकते हैं। बट ये फ्रीज चावल है तो इसे अच्छे से पकाना होगा। चावल को अच्छे से मिक्स करने के बाद अभी हमें यहाँ पर नमक चेक करना है, कम होगा तो डाल दीजिएगा। तो बस इसे अच्छे से पकाने के लिए इस तरह से लीड से कवर करके लो फ्लेम पर दो मिनट तक पका लेंगे क्योंकि ये फ्रीज़ किए हुए चावल है। और दो मिनट के बाद लीजिए friends, एकदम बढ़िया सा jeera rice बनकर तैयार है। dhaba, restaurant या hotel में जिस तरह का jeera rice मिलता है ना, सेम उसी तरह का jeera rice हमने आज बचे हुए चावल से बनाया है। इस jeera rice को खाने के बाद आप जानबूझकर चावल बचाकर इसी तरह से jeera rice बनाना पसंद करेंगे। बहुत ही tasty लगता है friends. और आपको पता है jeera rice और दाल तड़के का कॉम्बिनेशन तो कितना बढ़िया होता है, सभी का फेवरेट होता है। कभी भी बनाइएगा सभी खा लेते हैं। तो friends, दाल तड़के की भी रेसिपी मैं आपके साथ share करूंगी, प्लीज़ मुझसे जुड़े रहिएगा और मायशा's किचन यूट्यूब चैनल को subscribe कीजिए और subscribe के बाजू का बेल आइकॉन भी प्रेस कीजिए। और आज का वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइएगा और इसे ज़्यादा से ज़्यादा like और share करना ना भूलें। मिलते हैं अगले रेसिपी में, धन्यवाद।